आदर, आदाब, अभिनंदन, आभार, नमस्कार। मैं शुभम कुमार स्वागत करता हूँ सभी का Shubham Shiksha के इस यूट्यूब चैनल पे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार पूरा सुरक्षित होगा इस कोविड में। प्लीज़ अपना ध्यान रखें, कोविड नियमों का पालन करें, बिकॉज़ हमसे देश है, देश से हम हैं, ठीक है। तो ये नहीं सोचे कि हाँ कोरोना है तो मुझे तो होगा ही नहीं, ठीक है। आप पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है पूरे समाज की। आप सुरक्षित, समाज सुरक्षित, समाज सुरक्षित, देश सुरक्षित, और देश सुरक्षित तो हम सुरक्षित, ठीक है। सो, आज से ये सीरीज शुरू हो रहा है जिसका नाम है सीरीज निश्चय, जिसमें कि हम लोग क्लास 11th 12th के हर एक चैप्टर को डिटेल में करेंगे एन सी ई आर टी प्लस के साथ। उससे पहले मैंने सीरीज शुरू करा है जिसमें मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री का जो बेसिक इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं या फिर बेसिक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं, जिनको 11th से 11th में आने से पहले या 12th के बच्चे भी बूस्ट करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बूस्ट किए बिना ना ही आप जेई के लिए कैपेबल हैं, ना ही नीट के लिए, बिकॉज ये सब टॉपिक क्या है, वेरी वेरी क्रूशियल टॉपिक है। आपको 11th में पकड़ मजबूत करना है तो ये सब टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें अगर आपकी पकड़ है तो आपका 11th आपको ऐसा नहीं लगेगा 9th की तरह कि अरे 9th तो कुछ समझ में नहीं आया, चलो 10th में कुछ कर लेते हैं। ऐसा आपको सोच 12th में भी आ सकता है कि अरे 11th तो ख़राब हो गया, चलो 12th ठीक कर लेते हैं। ऐसा सोच से बचना है तो प्लीज़ इस सीरीज़ को फॉलो करें, जिसमें मैक्सिमम आई थिंक मैथ में टोटल 15-20 लेक्चर होंगे, फिजिक्स में टोटल 5 6 10 12 लेक्चर होंगे, और केमिस्ट्री में वही टोटल आपका 27 या 28 लेक्चर होंगे। 27 28 लेक्चर में कुछ लेक्चर जो है मैंने पहले ही पढ़ा रखा है, जिसमें कि discovery of electron, discovery of neutron, discovery of proton, उसके बाद आपका जो भी लॉज ऑफ केमिकल इक्वेशन सब हैं, सब कुछ मैंने पढ़ा रखा है। उसके बाद दो चार जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ बच जाते हैं उसको मैं कंटिन्यू कर दूंगा। उसका प्लेलिस्ट जो है आपके, आप जब, जब मैं चैनल खोलिएगा, Shubham Shiksha सर्च कीजिएगा यूट्यूब पे, then you have a home, videos and playlist. जब प्लेलिस्ट पर जाइएगा तो आपको एक नया प्लेलिस्ट दिखेगा, सीरीज निश्चय प्लेलिस्ट। उसमें केमिस्ट्री का वीडियो लगा हुआ है और आज ये मैथ का भी लग जाएगा। जब फिजिक्स पढ़ाएंगे उसका फिजिक्स का भी लग जाएगा। इस सीरीज़ को कंप्लीट करने के बाद, मतलब ये वाला जो टॉपिक, जो बेस्ट जो टॉपिक सब है उनका सीरीज खत्म करने के बाद, तब मैं चैप्टर शुरू करूँगा आपका सेट जो है मैथ का फर्स्ट चैप्टर वहाँ से, और यूनिट डायमेंशन जो मैथ फिजिक्स का चैप्टर है वहाँ से, और मोल कॉन्सेप्ट जो केमिस्ट्री का चैप्टर है वहाँ से तब शुरू करेंगे। फिलहाल एक महीना सभी कॉलेज में, सभी कोचिंग में यही होता है कि सबसे पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को बूस्ट किया जाता है, जिसमें कि टॉपिक्स क्या क्या आते हैं। टॉपिक्स आते हैं factorial, inequality, basic derivative, basic integration, vector, trigonometry, binomial coefficient, quadratic equation, logarithm, exponent का रूल सब, mole, matter, atom, molecule, discovery of proton, electron, neutron, IUPAC, chemical formula special. ये सब जो टॉपिक है ना पूरी 11 12 की जान है, यानी कि हॉट टॉपिक है। तो इसे मास्टर करें मेरे साथ, यानी कि फ्रॉम 1 मई, मतलब आज से 11 12 आई आई टी जेई नीट जो भी है preparation with this top basic topic with me every Tuesday, Thursday, Saturday in Nischay series, जिसका आगाज आज हमने कर रखा है, ठीक है। इस सीरीज में जैसा आपको पढ़ने का इच्छा हो, teaches in the way you want to be teach, जैसे आपकी इच्छा हो पढ़ने की उस तरह से मैं पढ़ाता हूँ। कोई भी टॉपिक लेंदी ना ले जा करके जितना स्लो से स्लो और जितना ईजी ईजी टाइम में हो सके उतना मैं कोशिश करता हूँ। फिलहाल जो भी वीडियो होंगी वो एक लेक्चर के तौर पे होंगी, ना ही एक वन शॉट होगा। पहले मैं क्या करता था, वन शॉट बनाता था, लेकिन अब वन शॉट ना करके उसको लेक्चर वाइज करेंगे। और कोई भी बच्चा जो आप ट्वेल्थ पास कर चुका है उसे पूछेगा कि भैया आपने इलेवन ट्वेल्व में एनसीईआरटी बनाया था मैथ का, वो बोलेगा नहीं, क्योंकि टाइम ही नहीं है। बड़े बड़े कोचिंग में जाते हैं वो लोग अपना आर डी शर्मा, पियर्सन वगैरह बनवा रहे हैं, एनसीईआरटी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और जिसका एनसीईआरटी का बेसिक क्लियर नहीं रहता है, आगे जाके बहुत दिक्कत होती है बीएससी करने में, इंजीनियरिंग करने में। तो हम लोग क्या करेंगे, एनसीईआरटी के साथ एनसीईआरटी लेने के अलावा ही कुछ बुक करेंगे, एनसीईआरटी को तो कवर करेंगे ही करेंगे, ठीक है। इस सीरीज में क्या होगा, free lecture and class note आपको मिलेगा, specially for class C B S E, B S E B, eleven twelve का। पीसीएम आपको पूरा एक क्लिक में मिल जाएगा Shubham Shiksha चैनल पे। एनसीईआरटी बेस्ड लेक्चर होगा, साथ में फिजिक्स के लिए एचसीबी, केमिस्ट्री के लिए जीआरबी, एमटीएच, टीएम, टीएमएच और एमटीजी जो भी होगा वो चलते रहेगा। डिटेल लेक्चर होगा आईआईटी जेईई नीट पर भी, जो भी क्वेश्चन होगा, जो भी चैप्टर पढ़ाऊंगा उसमें पाँच सात क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का जरूर दिखाऊंगा आपको, ताकि आपको लगे कि हाँ आप पढ़ रहे हैं जेईई के लिए भी। मेरा दूसरा चैनल जो है कि है Shubham Shiksha कॉम्पिटिटिव, जिसपे कि S S C, U P S C, I A F, B A P C, B P S C, P C S, M P S C, जो भी स्टेट एग्जामिनेशन होते हैं या फिर सिविल सर्विस एग्जामिनेशन होते हैं, उसके उसमें जो भी जनरल स्टडी पेपर जरूरी है, रीजनिंग हो गया, एप्टीट्यूड हो गया, जनरल स्टडी पेपर वन हो गया, टू हो गया, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, जो भी होता है वो सब उस चैनल पर होगा। यानी जो बच्चे ट्वेल्थ में आर्ट्स लेके पढ़ेंगे वो मेरे चैनल टू पे पढ़ सकते हैं मेरे साथ मंडे वेडनेसडे को, ठीक है। चलिए, तो आज टॉपिक शुरू करना था दोस्त, हमें वो करना था फैक्टोरियल। देखिए फैक्टोरियल क्या होता है। Factorial is the continued product of first n natural number is called n factorial. मतलब हम लोग क्या करते हैं, n natural number, natural number क्या होता है, one two three four five six, जो भी काउंटिंग नंबर है वो क्या है, नेचुरल नंबर है। उन सभी नेचुरल नंबर को अगर हम लोग मल्टीप्लाई कर दें, अगर एन तक नेचुरल नंबर है उसको सबको मल्टीप्लाई कर दे तो क्या कहलाता है, एन फैक्टोरियल कहलाता है, ठीक है। उसको लिखते हैं कैसे, उसको दोस्त लिखते हैं हम लोग इस प्रकार से, देखिएगा, या तो लिखते हैं हम लोग एन फैक्टोरियल या लिखते हैं हम लोग फैक्टोरियल एन, ठीक है, या तो इस तरीके से या इस तरीके से, आपको बुक में इसी दो तरीके से दिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। अगला देखिए, it is the product of all positive integer less than और इक्वल टू एन। एन या एन से नीचे का जितना ही पॉजिटिव इंटीजर है सबका मल्टीप्लाई रहता है। जैसे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आपके सामने एन और एन से नीचे का, मतलब n minus one, n minus two से लेकर के वन तक, या वन से लेकर के एन तक का मल्टीप्लाई रहता है, उसको बोलते हैं हम लोग factorial. What is factorial? Factorial is the, क्या बताया आपको कि product of all natural number, ठीक है, product of first n natural number का प्रोडक्ट है, उसको हम लोग फैक्टोरियल बोलते हैं। अब फैक्टोरियल के प्रॉपर्टी देख लेते हैं क्या क्या होता है। देखिए ये जो एन फैक्टोरियल होता है ना, एन फैक्टोरियल का चाहिए होता है आप ऐसे लिख सकते हैं कि n factorial equal to n factorial n into n minus one factorial, या और आगे बढ़ाना चाहें तो इसके बाद इसको लिख सकते हैं हम लोग एन माइनस टू फैक्टोरियल, ठीक है, इसको आगे चाहें तो n minus three factorial. Wait a minute guys, चलिए तो we are working from home, तो इसे तो आवाज़ आएंगी ही आएंगी। चलिए ठीक है, देखिए एन फैक्टोरियल को लिख सकते हैं आप n into n minus one into n minus two factorial या एन माइनस थ्री के बाद फैक्टोरियल लगा दीजिए। मतलब कि चलते क्रम में आप कहीं भी लगा सकते हैं। मतलब अगर आपको कोई बोले कि व्हाट इज एट फैक्टोरियल, तो आप उसको लिख सकते हैं हम लोग एट इंटू सेवन का फैक्टोरियल, क्योंकि आप जानते हैं कि एट फैक्टोरियल क्या होता है, एट से लेकर के वन तक मल्टीप्लाई होता है, और आप जानते हैं कि सेवन के बाद जो भी होगा इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, सेवन फैक्टोरियल। तो ऐसा आप इसको लिख सकते हैं eight factorial equal to eight into seven factorial, क्योंकि आप जान रहे हैं कि सेवन क्या हो जाएगा, seven into six into five into four into three into two into one, मतलब ऐसा आप उसको मैनिपुलेट कर सकते हैं। दूसरा प्रॉपर्टी कहता है कि जीरो का फैक्टोरियल भी वन होता है और वन का फैक्टोरियल भी वन होता है। इसको हम लोग प्रूफ करेंगे, जब पढ़ेंगे बाइनोमियल चैप्टर पढ़ेंगे तो प्रूफ करेंगे। फिलहाल ये तीन टॉप तीन जो प्रॉपर्टी है आपको याद रखने की जरूरत है। इस पर बेस कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन कहता है व्हाट इज फाइव फैक्टोरियल, तो फाइव फैक्टोरियल क्या होता है, five into four into three into two into one. तो आपसे पूछे कि nine factorial by three factorial कितना, तो आप उसको लिखिएगा नाइन से लेकर के फोर तक लिख दीजिएगा। और आप three into two into one क्यों लिखिएगा, फिर नीचे three into two into one लिखिएगा, फिर थ्री से थ्री काटिएगा, टू से टू काटिएगा, वन से वन काटिएगा। इससे अच्छा है कि थ्री फैक्टोरियल पे रोक करके इसको पूरा काट दीजिए और बाकी जो आंसर आएगा इसको मल्टीप्लाई करके लिख दीजिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, जैसे क्वेश्चन से पूछा कि eight factorial into nine divided by seven into six factorial, तो आप सोचिए एट फैक्टोरियल मतलब कितना होता है, आठ से लेकर के एक तक का मल्टीप्लाई, ठीक है, और इसमें एक नाइन मल्टीप्लाई कर देना है। आपको आपसे पूछे कि nine into eight into one into seven into one six into five into four into three into two into one क्या हो जाएगा, तो आप बोलिएगा सीधे सीधे कि सर इसको एट फैक्टोरियल इंटू नाइन लिखने से अच्छा है कि सीधे सीधे नाइन फैक्टोरियल लिख देते हैं। अरे समझिए नहीं, यहाँ पे देखिए, वेट अ मिनट, देखिए यहाँ पे one into two into three into four into five लिखा हुआ है ना, one into two into three into four into five into six into seven into eight, ये तो हो गया एट फैक्टोरियल। और नाइन से मल्टीप्लाई कर दे, टोटल देख के क्या लग रहा है आपको, टोटल ऐसा अगर आपको कोई ऐसा दिखा दे तो आप क्या बोलिएगा, ये क्या है, नाइन फैक्टोरियल है। उसी तरह सेवन इंटू सिक्स फैक्टोरियल लिख दिए तो इसको आप पूरा पूरी क्या बोलिएगा, पूरा पूरी ये सेवन फैक्टोरियल है। अब आप जानते हैं प्रॉपर्टी के द्वारा कि हम लोग लिख सकते हैं नाइन फैक्टोरियल को, हम चाहें तो इसको लिख सकते हैं नाइन फैक्टोरियल का ऐसा करके कि नाइन फैक्टोरियल लिख सकते हैं nine into eight into seven factorial, और नीचे भी था सेवन फैक्टोरियल, तो इसे ये कट जाएगा कि टोटल से कितना है सेवेंटी टू आ गया। कोई दिक्कत, कैसे मैनिपुलेट कर रहे हैं समझ में आ रहा है ना, एक बार इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं दिक्कत है तो ठीक है, ताकि आप इसको अच्छा से देख सकें क्या क्या हो रहा है यहाँ पे। कोई दिक्कत हो वापस से वीडियो देखिए, वीडियो ज़्यादा मिनट की होंगी नहीं, ऑलमोस्ट बीस से पच्चीस मिनट की वीडियो होंगी जो भी वीडियो आएंगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ऐसा क्वेश्चन रहे कि n factorial divided by r factorial into n minus r factorial, जहाँ पे एन का वैल्यू पाँच है और आर का वैल्यू दो है, तो ये क्या हो रहा है, इसका आप लिख के दिखाइए। देखिए तो क्या करेंगे, एन के जगह पे जैसे हम लोग फाइव डालेंगे, एन के जगह पे फाइव डाला, आर के जगह पे टू डाला, और यहाँ एन के जगह पे फाइव, are के जगह पे टू डाला, तो कितना हो गया, ये थ्री फैक्टोरियल हो गया। अच्छा दोस्त देखिए, फाइव को लिख सकते हैं हम लोग five into four into three factorial, और नीचे भी देखिए क्या थ्री फैक्टोरियल था तो उससे कट जाएगा ना।
बचा टू फैक्टोरियल, तो टू को लिख सकते हैं टू इंटू वन, फिर टू से किसको काटे तो फाइव टू जा टेन टाइम्स, तो आंसर कितना आया टेन टाइम्स। तो देखिए आप इसको नोट करके रखिए कि जो factorial n by r factorial into n minus r factorial है, आगे चल के जब पढ़िएगा चैप्टर परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन तो उसमें एक टर्म आएगा एन सी आर, मतलब कि selection of r object from n distinct object, मतलब कि एन अगर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है ए बी सी डी कुछ ऐसा करके रखा हुआ है, उसमें से कोई हमको दो चुनना होगा। जैसे ग्यारह प्लेयर का टीम होता है, उसमें से आपको एक कैप्टन चुनना है, तो उसको चुनने का क्या तरीका है, दो दो पर्सन चुनने का क्या तरीका है, उसको बोलते हैं हम लोग एन सी आर। मतलब अगर ग्यारह आदमी में से दो आदमी चुना तो क्या लिखेंगे इलेवन सी टू। उसी तरह पाँच आदमी में से दो आदमी चुना तो क्या लिखेंगे फाइव सी टू। तो फाइव सी के फाइव सी टू का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, five factorial into two factorial into five minus two factorial, मतलब थ्री फैक्टोरियल। यानी कि आप कोई से पूछेगा कि what is N C R, तो बोलिएगा it is n factorial divided by n factorial minus r factorial into r factorial, इस तरह का होता है, ठीक है। लेकिन अभी आपको कोई जरूरत नहीं है सबका, बस आपको समझा दे रहे हैं कैसे कैसे फॉर्मूला आएगा, कहाँ से आएगा, ये आपको पढ़ना होगा परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन में। फिलहाल आपको जरूरी रखना है कि कैसे मैनिपुलेट कर रहे हैं। कोई आपसे बोल दे what is eight factorial, कोई क्वेश्चन में आ जाए नाइन फैक्टोरियल, तो आपको समझ में आना चाहिए कि नाइन फैक्टोरियल मतलब क्या है, नाइन से लेकर के वन तक का मल्टीप्लीकेशन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको आपसे ऐसे पूछ दे कि one by six factorial plus one by seven factorial equal to x by eight factorial, तो वहाँ पे एक्स का वैल्यू क्या है बताइए जरा। तो आपको पता होना चाहिए हम लोग यहाँ से सब में से x factorial common one by six factorial common निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे देखिए, वन बाई सिक्स तो यहाँ ये है, इस सेवन फैक्टोरियल लिख सकते हैं हम लोग सेवन इंटू सिक्स फैक्टोरियल, कोई दिक्कत होगा? सात गुने छः गुने पाँच गुने चार गुने तीन गुने दो को सात लिख करके छः छः लिख सकते हैं छः फैक्टोरियल। तो यहाँ से भी one by six factorial common ले लेंगे, तो यहाँ क्या बचेगा one plus one by seven factorial. अच्छा नीचे था एक्स बाई एट फैक्टोरियल, तो इसको लिख सकते हैं हम लोग eight into seven into six factorial. अब ये सिक्स फैक्टोरियल क्या लिख सकते हैं हम लोग, फिर one by six factorial common ले लेंगे, यहाँ भी कॉमन यहाँ भी कॉमन, तो ये कट जाएगा। जैसे कट गया तो क्या बचेगा one plus one by seven equal to x by fifty six. जब हम लोग एलसीएम लेंगे तो हो जाएगा seven plus one by seven equal to x by fifty six, यानी कि eight by seven equal to x by fifty six. यहाँ से काटेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो आपका आंसर मिल जाएगा सिक्सटी फोर। क्या मिल जाएगा सिक्सटी फोर, यानी कि एक्स का वैल्यू कितना रहा होगा सिक्सटी फोर रहा होगा जब ऐसा आपको सिनेरियो देखने को मिला है, ठीक है, समझ गए। चलिए तो ये जो चैप्टर है, ये जो कॉन्सेप्ट कहाँ से आया एक बार देख लेते हैं। देखिए, this concept is used in permutation and combination and binomial and concept came from box filling method. ये जो फैक्टोरियल का कॉन्सेप्ट है ना, वो कहाँ से आया, बॉक्स फिलिंग मेथड से आया, और बॉक्स फिलिंग मेथड में हम लोग फैक्टोरियल का ही इस्तेमाल करते हैं। अब ये बॉक्स फिलिंग मेथड होता क्या है एक बार समझिएगा। देखिए जैसे क्वेश्चन आपको दिया ऐसा कि how many four digit number can be form using one two three four. एक दो तीन चार से आप कितना चार डिजिट का नंबर बना सकते हैं। जैसे आप देखते होंगे आपका मोबाइल नंबर इतना डिजिट का मोबाइल नंबर है, तो आपका मोबाइल नंबर अगर एक से लेकर के नौ तक आपको नंबर दे दिया जाए तो उससे आप कितना ज़्यादा मोबाइल नंबर जनरेट कर सकते हैं वो सब आपको देखना होगा, ठीक है।
और वैसा क्वेश्चन रहे उसके लिए क्या तरीका है, देखिए आप सोचिएगा, आप जाइए एक बॉक्स बनाइए, मतलब आपको कितना चाहिए, आपको चार नंबर का बॉक्स चाहिए, ठीक है। कैसे बनाते हैं देखिए, बॉक्स फिलिंग मेथड क्या होता है, एक बॉक्स, दो बॉक्स, तीन बॉक्स, चार बॉक्स। इस बॉक्स के पास क्या ऑप्शन है, या तो एक को ले सकता है, दो को ले सकता है, तीन को ले सकता है या चार को। मान लीजिए कि ये ना चार को ले लिया, ठीक है, चार को ले लिया। अब इसके पास क्या बचेगा अगला बॉक्स के पास, ये तो खत्म हो गया, बच गया वन टू थ्री, इसमें से कोई एक लेगा, मान लेते हैं टू ले लिया। अगला बॉक्स के पास या तो वन लेगा या तो थ्री लेगा, मान लीजिए वन ले लिया, तो लास्ट बॉक्स के पास कितना ऑप्शन बचा, तीन ऑप्शन बचा, एक ऑप्शन बचा, मतलब तीन लेना ही पड़ेगा उसको। यानी टोटल देखा जाए तो पहला बॉक्स के पास चार ऑप्शन, दूसरा बॉक्स के पास तीन ऑप्शन, तीसरा बॉक्स के पास दो ऑप्शन और लास्ट बॉक्स के पास एक ऑप्शन, यानी कि total four into three into two into one, मतलब कि फोर फैक्टोरियल। तो आपसे कोई पूछेगा कि एन डिजिट नंबर से या फिर एन नंबर से एन नंबर को अरेंज करने का क्या तरीका है, तो वो होगा एन फैक्टोरियल। मतलब चार नंबर को अरेंज करने का कितना तरीका है, चार फैक्टोरियल, छः नंबर को अरेंज करने का छः फैक्टोरियल। तो यहाँ से ये फैक्टोरियल कॉन्सेप्ट आया। मान लीजिए यहाँ पे चार न रह के पाँच सौ रहता, पाँच सौ नंबर का पाँच सौ नंबर रहता और पाँच सौ बॉक्स रहता, तो कितना बार लिखते, five hundred into four ninety nine into four ninety eight into four ninety seven, कितना बड़ा बड़ा लिखते। इन सबको, इसको, इस कमी को, इस जो प्रॉब्लम हो रही थी इतना बड़ा बड़ा इक्वेशन को लिखने में, उसको घटाने के लिए क्या लिख दिया गया, और सीधे पाँच सौ रहेगा तो पाँच सौ फैक्टोरियल लिख देंगे, ना कि इसको five hundred into four ninety nine into four ninety eight into four ninety seven ऐसे नहीं करते चले जाएंगे। इतना बड़ा को हम लोग इतना छोटा में लिख दिए फाइव हंड्रेड फैक्टोरियल बोल करके, समझ गए। यानी ये क्या था कि मीनिंग ऑफ एन थिंग जो कि अलग अलग है उसको अरेंज करने का तरीका क्या होता है, एन फैक्टोरियल वेज होता है। अब एन फैक्टोरियल को हम लोग खोल के लिखेंगे, N into N minus one into N minus two, कितना बड़ा हो जाएगा। इस जो बड़ा लेंदी प्रोसेस था ना, इसको क-, कम करने के लिए हम लोग क्या लाए, नया टर्म जनरेट लाए, हम नहीं लाए मतलब साइंटिस्ट लाए, उसका नाम, अ, क्या हो गया आपका, एन फैक्टोरियल रख दिया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन ऐसा रहा कि how many ways a person can enter through one gate and exit from other. मान लीजिए चार गेट है घर में, बोला गया कि आप एक से घुसिए और दूसरे से निकलना है, और जिससे घुस गया और जिससे निकल गया उसके बाद अब जो दो बच गया फिर उसमें से कोई एक से घुसना है और कोई एक से निकलना है। तो देखिए पहला जो बॉक्स होगा, पहला गेट, उसके पास चार ऑप्शन है। पहला जो आदमी खड़ा है उसके पास चार ऑप्शन है, या तो वो जी वन से घुस सकता है, या जी टू से, या जी थ्री से, या जी फोर से, मतलब पहला बार चार ऑप्शन। जब एक बार जी वन से घुस गया मान लीजिए, उसके पास निकलने का तीन ऑप्शन है, या तो जी टू से, या तो जी थ्री से, या फिर जी फोर से। मान लीजिए अगर जी टू से निकल गया, जी टू से यानी गेट नंबर टू से निकल गया, तब बस बच गया तीन नंबर चार गेट और चार नंबर गेट, यानी कि अब उसको घुसने का दो ऑप्शन, या तो तीन नंबर से घुसे या चार नंबर से घुसे, और निकलने का मात्र एक ऑप्शन, यानी कि four into three into two into one, total twenty four ways, यानी कि कोई आदमी एक गेट से घुस करके दूसरे गेट से निकल सकता है, चौबीस तरीके से इसमें निकल सकता है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट जो था जो आपका फैक्टोरियल का, वो यहाँ से आया। सोचिए अगर ये छब्बीस गेट रहता, सौ गेट रहता, तो लिखते ना हम लोग सौ into ninety nine into ninety eight into ninety seven, कितना बड़ा लगता। इसको कम करने के लिए फैक्टोरियल टर्म का टर्म का इस्तेमाल किया गया। जैसे एक और लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए, वो क्या कहता है कि how many word can be formed using word Bihar. Bihar जो वर्ड है उसे कितना और वर्ड बनाया जा सकता है।
जिसमें रिपीटेशन अलाउड नहीं है। मतलब ये नहीं कि आप बार बार बी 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 लिख दिए, बार बार आई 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 लिख दिए, नहीं, ऐसा नहीं करना है। मतलब अगर एक एक मीनिंगलेस नहीं बोल सकते, मतलब रिपीटेशन अलाउड ना रहे तो कितना वर्ड बनाइएगा। देखिए बिहार बिहार में टोटल पाँच वर्ड, तो देखिए आपको बोले थे ना कि एन नंबर अगर रहेगा तो एन नंबर को अरेंज करने का तरीका कितना है, एन फैक्टोरियल। तो बिहार में पाँच वर्ड है तो उस अरेंज करने का तरीका कितना, फाइव फैक्टोरियल। अब कैसे है समझिए, जैसे मान लीजिए कि पाँच वर्ड है तो पाँच डब्बा खाली कर दिए। हम या तो वर्ड शुरू कर सकते हैं बी से या आई से या तो एच से, नहीं तो ए से, नहीं तो आर से। टोटल कितना ऑप्शन, पाँच ऑप्शन। जैसे कुछ उसमें से कोई एक ले लिए, अब कितना ऑप्शन बचा, चार ऑप्शन। मान लीजिए कि हम लोग बिहार में से आई उठा लिए, हमको आई लेना था, ले लिए। अब बच गया क्या, चार ऑप्शन, या तो एच ले, या तो ए ले, या तो आर ले, नहीं तो बी ले। मान लीजिए हम एच ले लिए, I H ले लिए, ऑप्शन है या तो बी ले नहीं तो ए ले, ठीक है, नहीं तो आर ले। तो अब मेरे पास ऑप्शन क्या है, ई ए ले लिए, ठीक है। अब बच गया दो ऑप्शन, या तो आर ले नहीं तो बी ले। तो मान लीजिए आर ले लिए, अब मन बच गया क्या, बी लेना पड़ेगा। टोटल कितना हुआ, यानी इसमें इसमें पाँच ऑप्शन था, इसमें चार ऑप्शन था, इसमें तीन ऑप्शन था, इसमें दो ऑप्शन था, इसमें एक ऑप्शन था। मतलब टोटल कितना हुआ, five into four into three into two into one. देखिए इतना बड़ा चीज़ को सीधे लिख देंगे हम लोग फाइव फैक्टोरियल। कितना छोटा जगह में अट गया, मतलब कितना छोटा जगह में आ गया, समझ गए ना। तो इसी जो लेंदी प्रोसेस था, जो वास्ट जो कैलकुलेशन हो रहा था, उसको कम करने के लिए सीधे सीधे फैक्टोरियल टर्म का इस्तेमाल कर लिया गया था, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा जो भी मैंने पढ़ाया है अभी, ठीक है। So thank you so much for watching. मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, हम लोग बात करेंगे एक्सपोनेंट और लॉगरिथमिक प्रॉपर्टी, जो भी आगे टॉपिक बचा हुआ है सबको कंटिन्यूटी में देखिएगा, आपका इलेवेंथ पोर्शन स्ट्रॉन्ग होते चला जाएगा। मतलब अभी आपको नहीं दिखेगा कि सबका क्या महत्व है। अरे सर सेट सेट शुरू करते, एक्सरसाइज वन पढ़ाते, क्या ऐसा पढ़ा रहे हैं बच्चा ऐसा। अभी आपका टेंथ का दिमाग है, आप टेंथ की तरह सोचिएगा कि अभी हम लोग चैप्टर वाइज चलते, एक एक पेज पढ़ते जाते बच्चा की तरह, वैसे नहीं होता। आपको पहले कुछ बेसिक जानकारी चाहिए होगा आगे बढ़ने के लिए। जैसे आपने टेंथ के इस बार सिलेबस में क्या था कि आपका कार्बन कंपाउंड में से नॉमेनक्लेचर हटा दिया गया था। अब जो आप शुरू कीजिए केमिस्ट्री, तो पहले नॉमेनक्लेचर ही चलेगा एक महीना, आईयूपीएसी और आइसोमेरिज्म चलेगा एक महीना, जिसमें आप ना आइसोमेरिज्म जानते हैं ना आईयूपीएसी जानते हैं। क्यों नहीं जानते हैं? क्योंकि आपका सिलेबस में तो था ही नहीं। तो आप अगर युद्ध में चले जाइएगा, जैसे सामने वाला के पास एटम बम है और आप एक आप एक हंसुआ और कोदारी लेके जा रहे हैं, कैसे होगा? अरे आपको भी उसको उस तरह का ले जाना होगा बम, कम से कम एटम बम उसके पास है तो आप हाइड्रोजन बम ले जाइए, है कि नहीं? नहीं तो उससे कम तोपे गोला ले जाइए, बंदूक तो ले जाइए ना कम से कम, कि अब चक्कू छुरा लेके जाइएगा लड़ने के लिए। तो वही जो बंदूक है वो तैयार करा जा रहा है कि इलेवन शुरू करने से पहले ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, समझिए इस बात को। इंपॉर्टेंट समझने के साथ ही तब आगे बढ़िए और कदम फूक फूक के रखिए, because आपका जो टेंथ का सिलेबस था वो बस एक कटोरा पानी है और इलेवंथ का सिलेबस क्या है, पूरा एक समुंदर है, और आप जेई पढ़ने जा रहे हैं तो पूरा एक ब्रह्मांड समझ लीजिए उसको, ठीक है। तो उसके अनुसार ना काम करना है आपको। हार्ड वर्क करने जाइएगा तब पाँच साल में जेई निकलेगा, दो दो साल का सिलेबस छः साल में कंप्लीट कीजिएगा ट्वेल्थ का सिलेबस। आपको स्मार्टली चलना है, सब कुछ चैप्टर को कैसे कंप्लीट करते चला जाए। एक फैक्टोरियल पढ़ा करके आपको हम परमुटेशन कॉम्बिनेशन भी थोड़ा थोड़ा बता दिए कि कैसे चीज़ों को चुनते हैं, समझे। यानी आपका तीन क्वेश्चन आईआईटी का मैंने करवा दिया, बिहार वाला क्वेश्चन आया हुआ था एग्जाम में, ठीक है।
बिहार वर्ड नहीं था, मिसिसिपी था, लेकिन सही था, ठीक है। तो हम लोग कॉन्सेप्ट को आगे चलते जाएंगे, ये सब बूस्टर है, ये सब पहले जरूरी है, तब आके जाके आप लड़ सकते हैं, ठीक है, समझे कि नहीं, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, जब तक बात तब तक bye, take care and keep reading, keep watching and stay safe and do follow the rules of government for COVID nineteen, ठीक है। Thank you so much.